सारे किसान वीरन नूँ प्यार परी सस्रीकाल साथ्यों इस समय आपा पैनी खुर्द पेंड चाहें हैं साधे नाल अनिल कुमार जी ने होर किसान साथी ने आज आपा पूसा चौड़ी दा बीज जड़ा है वो काट रहे हैं पिछले साल भी काफी वीरने साथे तो बीज लिया सी आज तरीख होगी है जी 21 अक्टूबर 2021 आपा पांच किल्ने चे ये बीज लाया सी पिछे तुसी भेग सकते हो एथे आपा एक प्रागा जड़ा पूरी पट्टी जड़ी है काट लई है हलाके मिशीन चेंगी तरह साफ कर ली सी फेर भी अपां तो बखाईए कि काफी जड़ा जीरी जड़ी है सी पूसा चौली दी जड़ा भीज है उन्हों अपां एथे बार डोल रहे हैं एक खाली खांदे कामी आएगी ये बीच नहीं जाएगी इस तो बाद अपां बड़ा शुद भीज अच्छा भीज जड़ा है उन्हों कंबाइनल कटवान लगे है ते ओस तो बाद एदी पैकिंग होगी ये प्लांट जाओगा मैं कहना चामांगा किसान वीरानू कि पिछले तो पिछले साल साड़े तो जिननने लेया सी भीज है उन्हा कोलो श्री मुक्सर सान ने चौली कुंटल 400 ग्राम लेया पैदावारी लिती की किले चो एक वीर साड़े कोले आया सी परसों उन्हाने 16-17 अक्टूबर नू बीज कटवाया सी अपनी जीरी कटवाया सी पूसा चौली चो ना तो उन्हाने क्या जी साड़ी 90 मन निकलिये गी है तो ओस्च कई ल जी दसो किन्य कनाल दा एकराग है ओस नदर्वच में कहना चामांगा की किसान वीरा नूं एक कहना चामांगा की वें जड़े किसान साड़े कोले बीज लेंदेने वो बहुत अच्छी तरह रेकॉर्डिंग करना भी जान देने कि किना होना दा बीज होया है एस करके तुसी ये बेखो किनी सोनी साड़ी फसल खड़ी है ये मुझला बेखो क्लोज अप दिखाओ क्लोज अप दिखाओ एक एक दानक किना सोने ए प्लांट जाओगा ए बीज आपा पार्तिय क्रिशियनू संधान संस्थान जड़ा करनाल चाहे ओदे तो ले आशी ते ए बीज आपा हुन बना रहे हैं ते आज काट रहे हैं उस तो बाद ए बीज प्लांट चरहूगा और काफी संभालना अशी राखके फेर अशी एनू देमांगे पहले ते किसान पर आकोशिश खरन कि ए बीज जड़ा है गया ए पार्तिय क्रिशियनू संधान संस्थान करनाल तो ही लेन ये नहीं मिलदा ते किसान वीर इनू साड़े कोड़ों भी ला सकतेने देखो कम्बैन कटन नहीं है बिलकुल साफ बीज उतकरस्ट स्रेश्ट सोनब पक्या गया पूरी चौकसी नाल किसान साड़े खड़ेने जिना ने प्रोग्राम लाया साड़े बीज बनान लही ओननी खूबसूर्ती नाल लवान तो कटान तक असी पूरी मेंत करंड़े है तुसी चाओ ते साड़े कोड़ों भी ला सकते हो सारे नू बहुत बहुत शुक्रिया आप जी ने साड़ी वीडियो देखी वाईगुरुजी का खालसा वाईगुरुजी की भते